तो देश का सर्वोच्च देखिए सम्मान लाल कृष्ण आडवाणी को सौंपती हुई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। आज लाल कृष्ण आडवाणी को ये सम्मान सौंपा जाना था। हालांकि भारत रत्न दिए जाने की बात तीन फरवरी को ही अनाउंसमेंट हो चुका था, लेकिन आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो हैं वो खुद लाल कृष्ण आडवाणी के आवास पर पहुंची और ये सम्मान उन्हें दिया। इस वक्त प्रधानमंत्री Narendra Modi भी मौजूद थे, Amit Shah, राजनाथ सिंह भी बताया जा रहा है आवास पर मौजूद थे। आप देख सकते हैं bjp के तमाम बड़े लीडर मौजूद हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi बधाई देते हुए हाथ पकड़कर बैठे हैं और अगर आप गौर से देखेंगे लाल कृष्ण आडवाणी के चेहरे को तो वो भावुक नजर आ रहे हैं जब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उन्हें सम्मानित कर रही हैं। पहले उन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया और फिर कैसे शुभकामनाएं दी। उसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जब उनका हाथ पकड़ा तो आप उनके चेहरे को देखेंगे, बॉडी लैंग्वेज देखेंगे तो आपको लगेगा कि लाल कृष्ण आडवाणी कैसे इस पल में भावुक हो उठे हैं। तीन फरवरी जब अनाउंसमेंट किया गया गया था भारत रत्न से सम्मानित किए जाएंगे लाल कृष्ण आडवाणी, और आज वो मौका जब खुद राष्ट्रपति पहुंची। अटल सरकार में दो बार केंद्रीय मंत्री भी थे दो हज़ार दो में। देखिए हम तमाम जो उपलब्धियां हैं लाल कृष्ण आडवाणी की वो भी आपको दिखा रहे हैं। और आज जब भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न कहा जाता है उससे सम्मानित किए गए हैं तो भाव विभोर हो गए। चेहरे के रिएक्शंस बता रहे हैं कि ये पल था भावुक कर देने वाला और प्रधानमंत्री ठीक उनके बगल में बैठे हैं। जब आप गौर से देखेंगे प्रधानमंत्री ने उनका हाथ पकड़ा तो लाल कृष्ण आडवाणी के चेहरे की भावभंगिमा जो है वो बदल जाती है, वो भावुक हो उठते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहुंची थी लाल कृष्ण आडवाणी के घर पर और उनके आवास पर ही उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। शिवानी हमारी सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। शिवानी, लाल कृष्ण आडवाणी को जब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस भारत रत्न से सम्मानित करती हुई नजर आ रही हैं, तब लाल कृष्ण आडवाणी भाव विभोर नजर आ रहे हैं, भावुक नजर आ रहे हैं। बेहद महत्वपूर्ण ये पल, और किसी के जीवन में अगर ये पल आएगा जब उसे देश का सर्वोच्च सम्मान मिले तो वो भी भावुक हो उठेगा।
बिल्कुल, देखिए ये लाल कृष्ण आडवाणी के लिए एक बहुत ही अहम दिन होगा क्योंकि इन्हें देश के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया है और इसी के साथ साथ ये भाजपा के लिए भी एक बहुत बड़ा सम्मानित दिन रहने वाला है क्योंकि हमें देखना होगा कि जो पॉलिटिकल लेगेसी है लाल कृष्ण आडवाणी की वो बहुत ही महत्वपूर्ण रही है। भाजपा के संस्थापक सदस्य रहे हैं, इसी के साथ साथ कई महत्वपूर्ण पदों पर हमेशा से नियुक्त रहे हैं। विपक्ष के नेता भी जब रहे हैं तो कई अहम नीतियों पर सरकार का उन्होंने कटाक्ष किया, नीतियों में बदलाव लाया अपना संघर्ष करके, और जब खुद भी भारत के सातवें उप प्रधानमंत्री रहे, तभी भी कई बड़े निर्णयों में उनकी सम्मिलित देखने को मिली थी। भाजपा के खुद लगातार कई समय पर वो अध्यक्ष भी रहे हैं राष्ट्रीय तौर पर, तो कई एक बड़ी लेगेसी जो है उसका ये सम्मान है और इसीलिए भाजपा की शुरुआत से लेके अब तक भाजपा का सबसे मजबूत सरकार भारत के अंदर बनाने तक का सफर लाल कृष्ण आडवाणी ने देखा है। उनकी छत्रछाया में कई सारे बड़े निर्णय भी लिए गए हैं और इसीलिए ये जो मोमेंट है ये काफी ज्यादा भावुक था उनके खुद के लिए भी। देखिए, उनकी सेहत सही नहीं थी, वो खुद नहीं पहुंच पाए और ना सिर्फ यहाँ पर खुद राष्ट्रपति देश की पहुंची थी बल्कि प्रधानमंत्री पहुंचे थे और कई अहम नेता जो हैं भारतीय केंद्रीय राजनीति से वो भी यहाँ पर पहुंचे थे, क्योंकि एक बहुत बड़ा पल है। हमें याद रखना होगा 2020 से 2023 तक जो है ये देश का सर्वोपरि सम्मान जो है वो नहीं दिया गया था, लेकिन जब अब 2024 में पांच नामांकन आए सभी के सामने तो उसमें लाल कृष्ण आडवाणी का जो नाम था वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, सबसे ज्यादा भावुक करने वाला था, क्योंकि।